दो परिवार एक दूसरे के पडोस में ही रहते थे एक परिवार हर वक्त लड़ता था जबकि दूसरा परिवार सांती से और मैत्रिय पूर्ण रहता था एक दिन जगडालू परिवार की पत्नी ने सांत पडोसी परिवार से इरिस्या महसूस करते हुए अपने पती से कहा अपने पडोसी के वहाँ जाओ और देखो की इतने अच्छे तरीके से रहने के लिए उक्या करते हैं पती वहाँ गया और छुप के चुपचप देखने लगा उसने देखा कि एक अवरत फर्स पर पोछा लगा रही है अचानक कीचन से कुछ आवाज आने पर वो कीचन में चली गई तबी उसका पती एक रूम की तरफ भागा उसका ध्यान नहीं रहने के कारण फर्स पर रखी बाल्टी से ठोकर लगने के कारण बाल्टी का सारा पानी फर्स पर फेल गया उसकी पत्नी किचन से वापिस आई और अपने पती से बोली मुझे माप करना या मेरी गलती थी कि मैंने रास्ते से बाल्टी को नहीं हटाया पती ने जबाब दिया नहीं मुझे माप करो क्योंकि मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया जगडारू परिवार का पती जो छुपा हुआ था वापस घर लोट आया तो उसकी पतनी ने पडोसी की खुश हाली का राज पूछा पती ने जबाब दिया उनमें और हम में बस यहीं अंतर है कि हम हमेशा खुद सही होने की कोशिस करते हैं एक दूसरे को गलती के लिए जिमेदार ठाराते हैं जबकि वो हर चीज के लिए खुद जिमेदार बनते हैं और अपनी गलती मानने के लिए तयार राते हैं दोस्तों एक खुसहाल और सांतिपूड रिलेशन के लिए जरूरी है कि हम अपने आहंकार को साइड में रखे और अपने स्वैम के हिस्से के लिए बैक्तिगत जिमेदारी को ध्यान में रखे एक दूसरे को दोसी ठाराने से दोनों का नुकसान होता है और अपने रिलेशन भी खराब हो जाते हैं दोस्तो अगर आप यहां तक यह वीडियो देखते हुए आ गए हैं तो अगर वीडियो से आपको थोड़ी भी नौलेज मिली है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें ठैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो जैहिंद दोस्तो एक गरीब यूग अपनी गरीबी से परेशान होकर अपना जीवन समाप्त करने नदी पर गया वहाँ एक सादू ने उसे इसा करने से रोग दिया सादू ने यूग की परेशानी सुनकर कहा मेरे पास एक विद्या है जिससे एसा जादूई घड़ा बनाया जाएगा की जो भी उस घड़े से मागोगे यह जादूई घड़ा पूरा कर देगा और जिस दिन यह घड़ा पूट गया उसी समय जो कुछ भी इस घड़े ने दिया होगा वह सब गाया भोजाएगा अगर तुम मेरी दो साल तक सेवा करोगे तो यह घड़ा मैं तुमें दे सका हूँ और अगर पांच साल तक तुम मेरी सेवा करोगे तो मैं यह घड़ा बनाने की विधि भी तुमें सिखा दूँगा युवक ने कहा माराज मैं तो दो साल ही आपकी सेवा करना चाहूंगा मुझे जल्द से जल्द बस या घड़ा चाहिए मैं इसे बहुत संभाल कर रखूंगा और कभी फुटने नहीं दूँगा इस तरह दो साल सेवा करने के बाद युवक ने वह जादुई घड़ा प्राप और एक दिन नसे में घड़ा सीर पर रख कर नाचने लगा और ठोकर लगने से घड़ा गीर गया और फूट गया घड़ा फूटते इस सब कुछ गायब हो गया अब युवक सोचने लगा कि कास मैं जल्दबाजी नक की होती और घड़ा बनाने की वीधि सीख ली होती तो आ आज मैं फिर से कंगाल नो होता है दोस्तो ठीक इसी परकार इस्वर हमेशा दो रास्ते पर रखता है एक आसान जल्दी वाला और दूसरा थोड़े लंबे समय वाला पर गहरे घ्यान वाला यह हमेशा चुनना होता है कि हम किस रास्ते पर चले कोई विकाम जल्दी से करना अच्छा नहीं होता है बलकि उसके विशे में गहरा घ्यान आपको अन्भवी बनाता है दोस्तो अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा भी घ्यान मिला है तो वीडियो को जरू लाइक करें ठैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो जय हिन दोस्तों फिर मिलते हैं अगले मिलते हैं अगले वीडियो में